नमस्कार दोस्तों, मेरे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। बॉलीवुड की शादियों के सच पर अपने पिछले वीडियो में यानी पार्ट थ्री में मुझसे दो गलतियां हो गई थी। मैंने कहा था कि रणवीर दीपिका की शादी को 2018 से अब तक 11 साल हो गए हैं, जो कि गलत था। असल में उन्हें एक दूसरे को जानते हुए 11 साल हुए हैं। एक बात मैंने और कही थी जिसमें एक शब्द का उच्चारण गलत हो गया था तो अर्थ का अनर्थ हो गया। मैंने कहा था कि infidelity is rarity of society. असल में मुझे कहना था कि infidelity is reality of society. एक यूज़र ने कमेंट करके मुझे ये बताया, लेकिन काश सच में ये रियलिटी ही होती। मैंने आपको पिछले लास्ट वीडियो में कई बॉलीवुड स्टार्स की शादियों में बेवफाई, अपने पार्टनर से धोखे और उसके अंजाम में उनके घरों के टूटने के बारे में बताया था। दोस्तों, आपको लगता होगा कि हम जर्नलिस्ट को ऐसी मसालेदार खबरें करने में मज़ा आता है, तो ऐसी बात नहीं है, बल्कि हमें तो अफसोस होता है। खासकर मैं एक बहुत जज्बाती इंसान हूँ, हालांकि हर इंसान अपने आप को जज्बाती समझता है, लेकिन मुझे बहुत दुख होता है कि जिनके घर में गई हूँ, जिनके परिवार को खुश देखा है, उन्हीं घरों को टूटते हुए देखना, पत्नी को दुखी देखना मुझे भी बहुत गहरा सदमा देता है। और कई जर्नलिस्ट के साथ ऐसा होता होगा जो स्टार्स और सेलेब्स के करीब रहते हैं, क्योंकि उनसे हम भी जज्बाती तौर पर कहीं ना कहीं जुड़ जाते हैं। हालांकि पत्रकारों को इससे बचना चाहिए, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते, ये उनकी ज़िंदगी है, उनके फैसले हैं। दोस्तों, मुझे याद है जब 2006 में क्रिश रिलीज़ होने वाली थी तो मैं आई बी एन सेवन में काम कर रही थी। मैं और मेरा senior editor C N N I B N का एंटरटेनमेंट एडिटर राजीव मसंद राकेश रोशन के घर गए थे जुहू में। तब ऋतिक रोशन उन्हीं के साथ रहते थे। उन्हीं दिनों ऋतिक के पहले बेटे रेहान का जन्म हुआ था। इंटरव्यू में राकेश रोशन ने बहुत प्यारी बात शेयर की थी। उन्होंने कहा था कि हमारे घर में एक नया मेहमान आया है और हम सब आपस में लड़ते रहते हैं कि कौन उसे अपनी गोद में खिलाएगा। सब उसे गोद में लेना चाहते थे। दोस्तों, बहुत खुश परिवार था वो। फिर कई सालों बाद जब ऋतिक और सुजैन का तलाक हुआ तो मुझे हमेशा वो पल याद आए। खैर, उन दो लोगों के बीच क्या दिक्कतें हैं वो दोनों ही अच्छे से जान सकते हैं। और दोस्तों, तलाक हमारे दौर की सच्चाई है और समाज ने उसे स्वीकार कर लिया है। फिर असली मकसद तो खुश ही रहना है, और अगर अलग रहकर खुश हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने जिक्र किया था एक ज़माने की स्टार राइटर जोड़ी सलीम जावेद का। 1971 में सबसे पहले दोनों एक साथ आए थे और निर्देशक एस एम सागर की अशोक कुमार की मुख्य भूमिका वाली फिल्म अधिकार और रमेश सिप्पी की राजेश खन्ना और हेमा मालिनी की मुख्य भूमिकाओं वाली अंदाज में इन दोनों ने लेखन किया था।
सत्तर के दशक की शुरुआत में लाइन से इस लेखक जोड़ी की कई फ़िल्में सुपरहिट हुई थीं। उनकी ब्लॉकबस्टर कुछ फ़िल्में थीं सीता और गीता, हाथी मेरे साथी, शोले, त्रिशूल, जंजीर, काला पत्थर। इन दोनों ने 24 फ़िल्में साथ में लिखी और 1982 में ये जोड़ी टूट गई। ये दोनों पहले लेखक थे जिनका नाम पोस्टर्स पे छापा जाता था। ये दोनों ही सुपरस्टार राइटर्स थे, लेकिन अफसोस कि कामयाब होने के बाद जावेद अख्तर और सलीम खान दोनों ने ही अपनी शादियों में धोखे किए, अपनी बीवियों से बेवफाई की। जावेद अख्तर की पहली बीवी थी हनी ईरानी। चाइल्ड स्टार रही हनी ईरानी बड़ी होकर सपोर्टिंग रोल्स करने लगी थी। सत्रह साल की उम्र में सीता और गीता के सेट पर जावेद साहब से उनकी मुलाकात हुई। हनी को फ़िल्मों में लीड रोल्स के ऑफ़र आने लगे थे, लेकिन उन्होंने एक्टिंग छोड़ के जावेद के साथ घर बसा लिया और पूरा ध्यान दोनों बच्चों फरहान और जोया के पालन पोषण में दिया। वो अपने स्वर्ग जैसे सुंदर घर में खोई हुई थीं, लेकिन उन्हें होश तब आया जब पता चला कि उनके शौहर जावेद का एक बड़ी हीरोइन शबाना आजमी से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। दोनों के झगड़े होने लगे। आखिरकार बीवी ने ही पति को आज़ाद करने का फैसला कर लिया। उन्नीस सौ चौरासी में जावेद ने शबाना से दूसरी शादी कर ली। उस वक्त शबाना को सबने घर तोड़ने वाली औरत कहा था, जबकि अपना घर तोड़ने की ज़िम्मेदारी जावेद साहब की खुद की थी। दोस्तों, ये समाज बहुत दोगला है कि समाज हमेशा अकेली औरत को ही दोष देता है, जबकि अपना घर आदमी खुद तोड़ता है। आदमी जो कुछ करता है वो अपनी खुशी और स्वार्थ के लिए करता है, और जब नाम और पैसा आ जाता है तो उसके पास ऑप्शंस भी बहुत सारे आ जाते हैं। जब भी बॉलीवुड में किसी ने दूसरी शादी की है, लोगों ने उस स्टार की बजाय, उस आदमी के बजाय हीरोइन या औरत को ही खलनायिका कहा है। जब कमल हसन ने अपनी पहली बीवी वाणी गणपति को धोखा दिया तो लोगों ने उसकी गर्लफ्रेंड सारिका को बुरी औरत कहा। अमिताभ, रेखा और जया बच्चन का लव ट्रायंगल बना तो लोगों ने रेखा को ही गलत ठहराया और यही प्रियंका चोपड़ा के साथ हुआ। दरअसल स्टार से नहीं, आम औरतें भी यही करती हैं। जब वो अपने पतियों को काबू नहीं कर पाती, उनकी बेवफाई से दुखी होती हैं और उन्हें छोड़ भी नहीं सकती, तो वो दूसरी औरत को ही दोष देने लगती हैं। लेकिन मुझे सिर्फ इतना ही लगता है कि जब अपना ही सिक्का खोटा हो तो दूसरी को क्या दोष देना। दोस्तों, जावेद अख्तर से शादी से पहले शबाना आजमी का फिल्म मेकर शेखर कपूर से लव अफेयर था और वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। दोनों सात साल लिव इन में रहे और फिर लड़ लड़ा के अलग हो गए। यहाँ तक कि अड़तीस साल तक दोनों ने एक दूसरे से बात तक नहीं की। शबाना ने उससे पहले बेंजामिन गिलानी से सगाई की थी, जो उनके साथ पुणे फ़िल्म इंस्टीट्यूट में पढ़ते थे। लेकिन बेंजामिन शबाना की कामयाबी से तालमेल नहीं बिठा पाए और अलग हो गए।
दोस्तों, ये तो सच है कि शबाना के लिए जावेद ने अपनी पत्नी हनी को छोड़ा और फिर उनके बारे में भी वही कहा जो आमिर खान हर तलाक के बाद अपनी बीवियों के लिए कहते हैं। यानी मैं और हनी दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए, मैं अपनी पत्नी की बहुत इज्जत करता हूँ, वगैरह वगैरह। जावेद ने यह भी कहा था कि हनी की ही समझदारी के कारण उनके तलाक का असर उनके बच्चों पर नहीं हुआ। दोस्तों, किसी हीरोइन के लिए बीवी को छोड़ना और फिर छोड़ी हुई पत्नी की इज्जत और उससे दोस्ती का दिखावा करना तो बॉलीवुड वालों से सीखना चाहिए। जावेद साहब तो खैर बहुत बड़े शायर हैं, बहुत ही खूबसूरत लफ्ज़ों में अपनी बात कहते हैं, लेकिन बॉलीवुड के पाँचवीं, दसवीं और बारहवीं फेल एक्टर्स भी इतनी ही शहद में घोल के अच्छे अच्छे लफ्ज़ों में अपनी बातें कहते हैं और ऐसे कि सुनने में मज़ा आ जाता है, सच्ची और अच्छी लगती है उनकी बातें। और दोस्तों, एक्टिंग तो ये लोग इतनी नेचुरल करते हैं ना कि आपको भरोसा आ जाता है। इस चार लेखक जोड़ी के राइटिंग पार्टनर सलीम साहब ने भी अपनी पत्नी के साथ कुछ ऐसा ही किया। सलीम खान इंदौर के रहने वाले थे। उनकी पहली शादी हिंदू मराठी महिला सुशीला चरक से उन्नीस सौ चौवन में यानी 1954 में हुई, जो धर्म परिवर्तन करके सलमा खान बन गई। उनके चार बच्चे हुए, सलमान, सोहेल, अरबाज और अलवीरा। वो इंदौर में थी और सलीम खान मुंबई में स्ट्रगल कर रहे थे। जब वो बी ग्रेड फिल्मों में साइड रोल्स कर रहे थे, उस दौरान उनकी मुलाकात हेलेन से हुई। पुर्तगाली एंग्लो इंडियन मूल की हेलेन का पूरा नाम था हेलेन एन रिचर्डसन। हेलेन भी बी ग्रेड फिल्मों में काम कर रही थी। ये बात मुझे सलीम साहब ने खुद बताई थी और ये कहने में उन्हें कोई शर्मिंदगी भी नहीं थी। वो बहुत ही असलियत पसंद इंसान है। सलीम लेखक बन गए और सलीम जावेद की जोड़ी बना ली, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया। सलीम खान ने कई फिल्मों में हेलेन को काम दिलाया। हेलेन जब मुसीबत में थी और अकेली थी, उन्हें काम मिलना बंद हो गया था, तो सलीम खान ने उनकी मदद की। लेकिन काम के साथ सहानुभूति करते करते सलीम का हेलेन से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर शुरू हो गया। आखिरकार 1980 में सलीम खान ने उनसे दूसरी शादी कर ली। तब सलीम खान 43 साल के थे, यानी 43 साल के थे, और हेलेन 42 साल की। आज भले ही सलमान खान की ये दोनों माएँ साथ में खुश नजर आती हों, लेकिन तब परिवार में बहुत खून खराबा हुआ था। शौहर जब सौतन ले आया तो सलमा बहुत दुख, दर्द और तकलीफ से गुजरी। जिस आदमी के लिए उन्होंने अपने परिवार को नाराज़ किया, अपना धर्म बदला, उसके बच्चों को जन्म दिया, पाला, उसी ने उनसे बेवफाई की थी। सलमा खुद इंदौर में रह के सलीम साहब के बच्चे पाल रही थी और वो आदमी मुंबई में एक हॉट आइटम गर्ल के साथ इश्क फरमा रहा था।
किसी भी औरत को ये कैसे बर्दाश्त होगा? सलमा ने भी पति के बारे में गॉसिप्स तो पढ़ी सुनी होंगी, लेकिन उसी भरोसे पर दिल को समझा लिया होगा जो गोविंदा की पत्नी सुनीता कहती हैं कि आदमी कहीं भी मुंह मारे लौट के तो घर ही आएगा। सलीम साहब घर ज़रूर आए, लेकिन दूसरी औरत को लेकर। घर में शांति बनाए रखने के लिए उन्हें हेलेन को अलग घर में रखना पड़ा। हेलेन कभी भी सलीम खान के परिवार के साथ बांद्रा बैंडस्टैंड के सी फेसिंग बंगले गैलेक्सी अपार्टमेंट्स में नहीं रही और न उनके बच्चों ने उन्हें कभी अम्मी कहा। सलमान, अरबाज, सोहेल, अलवीरा हमेशा उन्हें हेलेन आंटी ही कहते रहे। हेलेन बांद्रा में ही अलग घर में रहती हैं। सलीम खान ने मुझसे एक इंटरव्यू में बहुत गर्व से कहा था कि मैंने एक साथ दो दो बीवियों को बैलेंस किया है। एक बार मेरे दोस्त रिपोर्टर के सामने वो हेलेन से अपने रोमांस की इतनी यादें ताज़ा करने लगे कि सामने बैठी सलमा से रहा नहीं गया और वो बोली कि आप बंद करेंगे कि मैं उठ के चली जाऊं? तो सलीम साहब खामोश हो गए। दोस्तों, सौतनें तो सौतनें होती हैं, चाहे आम लोग हों या बॉलीवुड स्टार्स। चाहे इस्लाम आदमी को एक के रहते दूसरी, तीसरी, चौथी शादी की इजाज़त देता है, लेकिन किसी भी बीवी को सौतन पसंद नहीं होती। पिछले वीडियो में एक दर्शक ने इसे ब्यूटी ऑफ इस्लाम कहा था तो दूसरा उससे लड़ पड़ा था और मैंने बीच बचाव कराया था। दोस्तों, इस्लाम धर्म में शादी के नियम ने कुछ स्टार्स को दूसरी शादी का रास्ता दिखा दिया। कुछ स्टार्स ने हिंदू से मुसलमान बनके दूसरी शादी की, जैसे Dharmendra और Hema मालिनी ने। सत्तर के ही दशक में सुपरस्टार Dharmendra देओल और Hema मालिनी का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर शुरू हो गया था। Dharmendra 19 साल की उम्र में ही प्रकाश कौर से शादी कर चुके थे और उनसे चार-चार बच्चे भी थे, सनी, बॉबी, अजीता और विजेता। Dharmendra Hema से शादी भी करना चाहते थे और प्रकाश कौर को तलाक भी नहीं देना चाहते थे, तो उनके शुभचिंतकों ने उन्हें ये रास्ता दिखाया कि मुसलमान बन जाओ। Hema की माँ उस शादी के खिलाफ थी। अब एक शादीशुदा चार बच्चों के बाप से कौन माँ अपनी कामयाब बेटी को शादी करने की इजाज़त देगी? तो Nikah के लिए Dharmendra धर्म परिवर्तन करके दिलावर खान बन गए और Hema मालिनी बनी आयशा बी चक्रवर्ती। दोनों ने 21 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी यानी 1979 में एक लाख ग्यारह हजार मेहर के एवज चोरी छुपे इस्लामिक रीति रिवाज से Nikah कर लिया। 1981 यानी 1981 में एक मैगजीन से इंटरव्यू में प्रकाश कौर ने अपना दुख जाहिर किया था। उन्होंने कहा था कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं उन्हें दोष दूं या अपनी किस्मत को, लेकिन मैं उनका यानी Dharmendra का साथ कभी नहीं छोड़ूंगी, और उन्होंने नहीं छोड़ा।
लेकिन दोस्तों, धर्म जी ने भी झूठ बोलने की हद कर दी। जब उन्होंने 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी के कहने पर बीजेपी की टिकट लेकर बीकानेर से संसदीय चुनाव के लिए नामांकन भरा तो उसमें अपना नाम लिखा Dharmendra केवल कृष्ण देओल और पत्नी के नाम के कॉलम में लिखा हेमा मालिनी नहीं, बल्कि पहली पत्नी प्रकाश कौर का नाम। विपक्षी कांग्रेस ने यह मुद्दा उठाया और इसे धोखाधड़ी और हिंदू मैरिज एक्ट का उल्लंघन का केस बताया। कोर्ट में याचिका भी दायर कर दी। तो Dharmendra ने साफ झूठ बोल दिया कि उन्होंने कभी धर्म परिवर्तन किया ही नहीं और न दूसरी शादी की। वो बोले, मैं इस तरह का आदमी नहीं हूं जो अपने हितों के लिए अपना धर्म बदलेगा। फिर उनका झूठ खोलने के लिए कांग्रेस ने तो ओवरटाइम किया ही, लेकिन मीडिया भी पीछे नहीं था। आउटलुक मैगजीन ने हेमा मालिनी के साथ उनके निकाहनामे की कॉपी ही छाप दी, तो उनका झूठ सामने आ गया। आप भी देख लीजिए उस निकाहनामे की कॉपी। हेमा मालिनी भी बीजेपी की सांसद हैं, उन्होंने भी अपने बारे में गलत जानकारी दी। दोस्तों, Dharmendra बहुत इमोशनल इंसान है, लेकिन उन्होंने धर्म बदला, Nikah किया, दो बच्चे भी कर लिए और 25 साल बाद सब कुछ सिरे से नकार दिया। कोई ऐसा कैसे कर सकता है, और वो भी अपने राजनीतिक भविष्य के लिए? इसे शादी की बेइज्जती नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? Dharmendra और Hema का झूठ तो पकड़ा गया, लेकिन कई स्टार्स बड़ी सफाई से झूठ और लीपापोती करते हैं, तो ऐसा लगता है कि कितने सुलझे हुए लोग हैं, इनके बीच तो न सौतनों की नाराजगी होगी, न बीवी के करंट और एक्स लवर से जलन या असुरक्षा। लेकिन अक्सर ये दिखावा ही होता है। आम लोगों की तरह ही इनके बीच भी शोडाउन होते हैं, बड़े-बड़े तमाशे होते हैं, लेकिन कई बार वो सामने नहीं आते। दोस्तों, बॉलीवुड स्टार वाइफ्स और अदर वुमन यानी दूसरी औरत की लड़ाई का एक किस्सा मैं आपको सुनाती हूँ। ये किसी को भी नहीं मालूम है, ये मुझे अपने खास सोर्स से पता चला था, लेकिन काफ़ी देर बाद पता चला तो मैं इसे छाप नहीं सकी। जब शाहरुख और प्रियंका के अफेयर के गॉसिप्स छप रहे थे और सारी बॉलीवुड की बीवियों ने यानी स्टार वाइफ्स के क्लब ने प्रियंका को हाउस ब्रेकर का खिताब दे दिया था, तब एक बार गौरी और प्रियंका का आमना सामना हुआ था। रेड चिलीज के ऑफिस में प्रियंका अपना कोई पेमेंट का मैटर सेटल करने गई थी। बेसमेंट के रूम में गौरी और प्रियंका टकरा गई। उस वक्त वहां उनका वकील भी मौजूद था। ये दोनों सिगरेट पी रही थी और पूरे रूम में धुआं भर चुका था। दोनों में जो बिल्लियों जैसी लड़ाई हुई, उससे उस बेचारे वकील के कानों से खून निकलने लगा। दोस्तों, दोनों महिलाओं की जुबान चाकू, छुरी और तलवार की तरह चल रही थी। उस वकील ने अपने दोस्त को ये बात बताई थी कि मैं उन दोनों बिल्लियों की लड़ाई में फंस गया था। मुझे लगा कि मैं कब इस कमरे से निकलूं और भागूं। मुझे खबर कई सालों बाद पता चली, इसलिए मैंने इसे कहीं छापा नहीं।
दोस्तों, मैंने कहा था ना कि बॉलीवुड की शादियों की उम्र अब 15-16 साल ही रह गई है। और एक बात आप गौर करिएगा कि सारे स्टार्स और फिल्म मेकर्स दूसरी तीसरी शादी अपने से आधी या आधी से भी कम उम्र की लड़कियों से ही करते हैं। ज़्यादातर डेट भी छोटी लड़की से ही करते हैं। दोस्तों, आप में से जो मेल्स हैं यानी मर्द हैं वो बुरा मत मानिएगा, लेकिन मैंने देखा है कि भारतीय मर्दों को अपने से छोटी लड़कियों से ही शादी करनी होती है, यानी दूसरी शादी। मैं जब मैट्रिमोनियल साइट पर हस्बैंड ढूंढ रही थी तो मैंने भी वहाँ यही देखा था, दूसरी शादी के लिए हर कोई 10-15 साल छोटी बीवी ढूंढ रहा था। बॉलीवुड में अपने बराबर या खुद से बड़ी उम्र की औरत से शादी अभी तक तो मैंने नहीं सुनी, यानी दूसरी शादी। आपको अर्जुन कपूर और मलाइका अरोरा की रोमांटिक तस्वीरें याद आ गई होंगी, तो मैं बता दूं कि अर्जुन ने मलाइका से अभी तक शादी नहीं की है और न ही करने वाला है। रोमांस तो खैर किसी के साथ भी किया जा सकता है, असली बात तो घर बसाने की होती है। मलाइका के एक्स शौहर अरबाज खान ने भी हाल ही में रवीना टंडन की मेकअप आर्टिस्ट शौरा खान से दूसरी शादी करके फिर से घर बसा लिया है। फूलों वाली शेरवानी में 58 साल के यानी 58 इयर्स के अरबाज खान बहुत खुश लग रहे थे। और क्यों ना हो, उनकी नई बीवी उनसे 25 साल छोटी जो है। दोस्तों, एक बात मुझे समझ में नहीं आई कि रवीना टंडन की मेकअप आर्टिस्ट, कई सालों से रवीना अपना ज़्यादातर मेकअप खुद ही करती हैं, मैंने सेट पर भी देखा है। खैर, असल में अरबाज बहुत शांत, सुलझे हुए और शरीफ आदमी हैं। मैंने उससे काफ़ी बात की है। लेकिन जब 2016 में मलाइका उनका घर छोड़ के अलग रहने चली गई थी तो सोशल मीडिया पर लोगों ने बहुत ट्रोल किया था और नेगेटिव कमेंट्स किए थे। अरबाज उस वक्त बहुत भड़क गए थे और उन्होंने कहा था, ये कोई मेरी फिल्म नहीं है जिसके बारे में तुम लोग बात कर रहे हो, ये मेरी पर्सनल लाइफ है और हमें किसी को सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो माइंड योर ओन बिजनेस। ठीक है, मान लिया, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब पैसों के लिए इन दोनों पति पत्नी ने अपनी इसी पर्सनल लाइफ को बेचा था और पब्लिसिटी के लिए खुद मीडिया स्टंट किया था, तब कहाँ थी ये प्राइवेसी? आपको याद दिला दूं कि अरबाज और मलाइका ने अपनी शादी का खुद बहुत बड़ा मजाक उड़ाया था, वो भी पैसे कमाने के लिए। 2013 में मलाइका ने एक फेशियल ब्यूटी क्रीम की कंपनी, शायद लक्मे थी, उसकी एंडोर्समेंट डील साइन की थी और खुद मुंबई मिरर के रिपोर्टर विकी लालवानी को ये न्यूज़ लीक की थी कि उनका डिवोर्स हो रहा है और अरबाज को दोबारा प्यार हो गया है और वो दूसरी शादी करने वाला है। जब स्टार खुद बोल रहा हो तो जर्नलिस्ट को क्या शक रह जाएगा।
दोस्तों, अगले दिन जब टाइम्स ऑफ इंडिया का टेबलॉइड मुंबई मिरर मार्केट में आया तो उसकी लीड देखकर हंगामा हो गया। बॉलीवुड के सबसे हॉट कपल का डिवोर्स होने वाला है, किसी ने सोचा भी नहीं था, सबको झटका लगा। फिर बेशर्मी से मलाइका ने कहा कि ये स्टंट करने के पीछे उनका प्लान बाद में ये बताने का था कि अरबाज को दूसरा प्यार हुआ है तो वो उसी वाइफ से हुआ है, क्योंकि वो ब्यूटी क्रीम लगा के यानी मलाइका और भी सुंदर हो गई है। पैसों के लिए अपनी पर्सनल लाइफ को उछालने में उन दोनों को बिल्कुल भी शर्म नहीं आई और कुछ सालों बाद उनका वो झूठ सच हो गया। इसे कहते हैं कर्मा। और ये स्टार्स प्राइवेसी की बात करते हैं। अरबाज के छोटे भाई सोहेल खान का भी अपनी पत्नी सीमा सचदेह से तलाक का केस चल रहा है। दोनों कई सालों से अलग रह रहे हैं। उनका बेटा है निर्वाण। सीमा ने तलाक की एक वजह बताते हुए कहा था कि दोनों में बहुत झगड़े होते थे तो दोनों अलग रहने लगे। सीमा ने नेटफ्लिक्स के शो फैबुलस लाइव्स और बॉलीवुड वाइफ्स में अपने तलाक की बात की थी। उसमें सीमा अपनी सहेलियों चंकी पांडे की पत्नी भावना, संजय कपूर की पत्नी महीप और समीर सोनी की पत्नी नीलम कोठारी के साथ दिखाई दी थी। लेकिन अलग होने की असली वजह कुछ और ही थी। कुछ सालों पहले हुमा कुरैशी का नाम सोहेल के साथ जुड़ा था। तब सोहेल पत्नी से अलग नहीं हुआ था। कहते हैं कि सीमा और एक्ट्रेस हुमा कुरैशी का एक बार आमना सामना हुआ था और काफी कहा सुनी हो गई थी। हुमा ने बाद में कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। स्टार या प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स शादीशुदा हो तो हर हीरोइन यही कहती है कि मेरा उससे कुछ नहीं था, हम तो सिर्फ को स्टार्स हैं वगैरह वगैरह। ये डायलॉग तो हम कई बार सुन चुके हैं। दोस्तों, मैंने देखा है कि जब जब बॉलीवुड में धुआं उठा है तो आग ज़रूर निकली है। हुमा की नज़दीकियां फिल्म मेकर राइटर अनुराग कश्यप से भी थीं, जब वो गैंग्स ऑफ वासेपुर में काम कर रही थी। तब दूसरी पत्नी कल्कि कोचलिन से अनुराग शादीशुदा था। लेकिन दोस्तों, ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए अनुराग कश्यप और दूसरे बॉलीवुड सेलेब्स और स्टार्स की शादियों, बेवफाई और धोखे के किस्से अगले वीडियो में बताऊंगी। क्या स्टार्स, क्या राइटर्स और क्या सिंगर्स, रंगीन मिजाजी में बॉलीवुड में कोई भी कम नहीं है। कहते हैं ना कि जो है नाम वाला वही तो बदनाम है। लेकिन नाम होने के साथ आदमी पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आती है, क्योंकि लोग इन्हें लुक अप करते हैं, इन्हें आदर्श समझते हैं और ये लोग आदर्श होने का दिखावा भी तो करते हैं। तभी तो उनकी फिल्में चलेंगी, एंडोर्समेंट्स मिलेंगे, बाद में पॉलिटिकल करियर भी बनेगा, संसद की सदस्यता भी लेनी है। तो मैं सिर्फ यही कहूँगी कि इनकी बातों में मत आइए, झूठ पर भरोसा मत कीजिए, सच जानिए और इन्हें इंसान समझिए, भगवान नहीं। इनके काम के फैन बनिए, अंधभक्त मत बनिए। लोगों ने तो इन स्टार्स के मंदिर तक बना रखे हैं।
तो बॉलीवुड शादियों के सच देखने के लिए मेरा अगला वीडियो देखिए और अपना ख्याल रखिए। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और आपके कमेंट्स में सुनती हूँ, पसंद करती हूँ। कुछ लोगों ने बहुत जहरीले कमेंट्स भी किए, लेकिन खैर ये तो सोशल मीडिया का हिस्सा है, तो चलता है। बाय दोस्तों।